Oppo Reno 11 में क्या तगड़ा है, क्यों आपको ये फोन खरीदना चाहिए और किन रीजन की वजह से आप कोई और फोन कंसिडर कर सकते हो, चाहे वो इसके पुराने मॉडल्स Reno 10 Pro या 10 Pro Plus ही क्यों ना हो। सारी की सारी चीजें आपको इस वीडियो के बाद एकदम क्लियर हो जाएंगी। शुरू करते हैं कंट्रोवर्शियल ओपिनियन के साथ, जो कि है Performance. अब भाई जो Reno 11 Pro का Performance है उसकी लगातार पूरे दो घंटे के लिए टेस्टिंग करी थी मैंने, और भाई जो यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलता है आपको Dimensity 8200 का, वो एकदम नेक्स्ट लेवल है। अब चाहे मैं सीपीयू की बात करूं या फिर जीपीयू की, जो ट्यूनिंग करी गई है यहाँ पे Dimensity 8200 की, वो एक नंबर है। अब बताता हूँ कंट्रोवर्शियल क्यों है, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यार पुराना प्रोसेसर यूज कर दिया इस फोन में, लेकिन मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ कि स्नैपड्रैगन 870 के साथ भी सेम चीज हुई थी जब पोको F4 और iQOO Neo 6 में वो लॉन्च हुआ था। अब चाहे प्रोसेसर्स पुराने हो गए हैं, लेकिन अगर आप इंजीनियर्स की साइड से सोचो तो उनको ज्यादा टाइम मिलता है पूरे के पूरे प्रोसेसर को एक्सप्लोर करने को और उसकी ट्यूनिंग को मैक्स आउट करने को, जो कि सेम चीज हमें देखने को मिली रेनो में। इसका performance for sure off the charts था फॉर Dimensity 8200। ऑल्सो साथ ही में ओप्पो कह रहे हैं कि उन्होंने एक ट्रिनिटी इंजन करके डेवलप किया है, जिसके चलते आपके रैम, रोम और सीपीयू की एफिशिएंसी बढ़ जाती है, और वो चीज डेफिनेटली Reno 11 Pro ने प्रूव कर दी दिल्ली के कड़क सर्दी में। अब गर्मियों में कैसा परफॉर्म करता है, कितना हीट होता है, वो तो देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए जो इसका Performance था वो मेरे को काफी तगड़ा लगा, और पूरा का पूरा Performance टेस्ट आपको देखना है तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके चेक कर सकते हो। खैर आगे चलते हैं, बात करते हैं कैमराज की और वीडियो से शुरू करते हैं। फ्रंट Camera की सैंपल दिखाता हूं आपको। तो भाई मेरे पास है अभी Oppo Reno 11 Pro और हम लोग फ्रंट Camera से शूट कर रहे हैं। 1080p 30 FPS पर वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। अब मैंने स्टेबलाइजेशन भी ऑन कर लिया है 1080p 30 FPS पर। क्वालिटी चेक करके बताओ कि कैसी लग रही है। तो वाइड एंगल पर अब मैंने स्विच कर लिया है। फील्ड ऑफ व्यू देखो, स्टेबलाइजेशन देखो कैसा आ रहा है। अभी मैं नॉर्मल वॉकिंग कर रहा हूँ, थोड़ी सी रनिंग भी करके दिखा देता हूँ। थोड़ा मुश्किल हो रहा है यहाँ पे भागना, बट स्टेबलाइजेशन चेक करो और मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ कैसी लग रही है। अब मैंने स्विच कर लिया है 4K 30 FPS पर विदाउट स्टेबलाइजेशन। क्वालिटी चेक करके बताओ 4K में कलर्स कैसे लग रहे हैं आप लोगों को Oppo Reno 11 के। तो भाई रील्स का ज़माना आ गया है, कंटेंट क्रिएशन दबा कर कर रहे हैं सारे ही लोग, और यहाँ पे 4K 30 FPS होना एक फ़ोन में काफ़ी एक इंटरेस्टिंग मूव लगा मुझे। ऑल्दो मैं ये भी सोचता हूँ कि 1080p 60 FPS भी होना चाहिए था फ्रंट Camera पर, लेकिन जो ओवरऑल वीडियो क्वालिटी है यहाँ पे day light conditions and even शाम को काफ़ी सही लगी मुझे। एंड साथ ही में नॉट टू फॉरगेट, यहाँ पे आपको फ्रंट Camera पे वाइड एंगल का भी ऑप्शन मिलता है, चाहे आप स्टेबलाइजेशन के साथ शूट कर रहे हो या फिर विदाउट द स्टेबलाइजेशन. बाकी रेयर Camera में 4K 30 FPS तक की वीडियो आपको देखने को मिलती है, और स्टेबलाइजेशन अगर आप ऑन कर लेते हो तो भी आप 1080p 60 FPS इस पर शूट कर सकते हो। खैर अब बात की जाए फोटोज की तो मेरे खास मित्र रब ने कुछ ही शब्दों में पूरा का पूरा Camera एक्सप्लेन कर दिया Reno 11 Pro का, और मैं 100% एग्री करता हूँ जो चीजें उसने बोली है। डे लाइट में जब नेचर के पॉपी कलर्स आपको दिख रहे होते हैं, स्काई में अच्छा कलर है already, greens blues reds nature में आपको दिख रहे हैं या इन जनरल आपकी सिटी लाइफ में दिख रहे हैं, उस वक्त Camera का Performance एकदम ऑन पॉइंट रहता है। काफी अच्छे portraits and even scenic photos click करके देता है ये हमें। डे लाइट में अनडाउटेडली इसका Performance अच्छा है। हम लोग गोवा गए थे इसको टेस्ट आउट करने के लिए और वहां पे चाहे हमने ह्यूमन सब्जेक्ट्स की फोटोज क्लिक करी, लैंडस्केप्स शूट किए या फिर पेट्स की फोटोज क्लिक की, तो डे लाइट में डेफिनेटली इसका Camera का जो Performance है वो ऑन पॉइंट था, at par with the competition था। लेकिन जैसे ही लाइट्स थोड़ी सी कम होने लगी, जो इसके फोटोज का आउटपुट था, फोटो क्वालिटी थी, वो भी धीरे धीरे करके ड्रॉप डाउन होना चालू हो गई। जो इसका सेंसर लाइट्स मैनेज करता है वो इतना एफिशिएंटली नहीं मैनेज कर पा रहा था, फोटोज ग्रेनी आ रही थी, सब्जेक्ट डिटेक्शन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा था फोन के लिए। तो नाइट फोटोज का मामला सच में थोड़ा एवरेज सा ही था। खैर आगे चलते हैं, बात करते हैं Design की, जो भाई ओप्पो के रेनो सीरीज का one of the most attractive feature रहता ही है। काफी ज्यादा सब्जेक्टिव चीज है ये, पर मेरे को काफी ट्रिपी Design लगा इसको। अगर आप सनलाइट में देखते हो तो भाई अलग अलग फ्लेयर्स इसमें देखने को मिलते हैं, जो पैटर्न है वो भी काफी इंटरेस्टिंग सा है। मेरे से पूछोगे येस, मेरे लिए थोड़ा सा लाउड कलर है ये। आपको कैसा लगा इसका Design मुझे नीचे कमेंट्स में बताना। अब बात करते हैं क्या चीजें इतनी अच्छी नहीं है। सबसे बड़ी चीज, ये फोन लॉन्च हुआ है 40,000 के ब्रैकेट में, और यार 40,000 में बढ़िया सा प्यारा सा एमोलेड डिस्प्ले है, कर्व्ड स्क्रीन है, लेकिन जब आप मल्टीमीडिया इसमें कंज्यूम करोगे तो जो स्पीकर्स यहाँ पे दे रखे हैं ना वो मोनो स्पीकर्स हैं। अब जो स्पीकर्स की क्वालिटी है यहाँ पे फॉर श्योर जो एक स्पीकर मिलता है उसकी अच्छी है, चाहे वो बेस की क्लैरिटी की बात करूँ या साउंड सेपरेशन की बात करूँ, लेकिन भाई मोनो स्पीकर होने के चलते है ना वो जो इमर्सिवनेस होती है स्टीरियो स्पीकर्स की वो ये रेप्लिकेट नहीं कर सकता। प्लस अगर मैं एक फ़ोन के लिए 40,000 रुपये खर्च कर रहा हूँ तो यार उसमें मैं एक्सपेक्ट नहीं करता कि ब्लोटवेयर देखने को मिले, और यार फ़ोन बूट करते ही मुझे ब्लोटवेयर इसमें देखने को मिला। अब I understand कि कंपनी ब्लोटवेयर भरती है ताकि फ़ोन के प्राइसेस कम रख पाए, बट रेनो सीरीज ऑलरेडी एक प्रीमियम चार्ज करती है। येस, रेनो सीरीज का ब्रांड वैल्यू भी है, and I am one of those peoples जिनको रेनो सीरीज सच में बहुत पसंद है, क्योंकि मेरे एक्सटेंडेड फैमिली में बहुत सारे लोग रेनो सीरीज यूज कर रहे हैं और वो एक रेनो फोन से दूसरा रेनो फोन अपग्रेड करते हैं, just like the Vivo V series and X series. तो यहाँ पे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यार ब्लोटवेयर एकदम मिनिमल रखा जाए। ऑल्दो ये भी बोलूंगा कि Performance में इसके चलते कोई मेजर हिट देखने को नहीं मिला, बट स्टिल यार एक जो प्रोफेशनल बोले तो प्रो वाइब आता है ना एक फ़ोन खोलते ही, आप फ़ोन को स्क्रॉल करते हो तो वो जो छोटे मोटे ब्लोटवेयर ऐप्स रहते हैं वो मेरे ओपिनियन में अब टाइम आ गया है कि या तो एकदम रिड्यूस कर दिए जाए एंड बेस्ट केस सिनेरियो में रिमूव कर दिए जाए। खैर अब ओवरऑल सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है Reno 11 Pro के बारे में। अगर आपकी प्रायोरिटी है सिर्फ और सिर्फ Performance तो येस ये एक अच्छा डिवाइस हो सकता है। वीडियोस आपको शूट करना पसंद है, वीडियोस आपकी प्रायोरिटी है, येस आप ये फ़ोन कंसिडर कर सकते हो। लेकिन साथ ही साथ यार एक चीज़ मैंने नोटिस करी जो कि था इसका बैटरी, जिसकी एफिशिएंसी मेरे को यार बहुत ज़्यादा कम लगी और ये चीज़ आप मेरे Performance टेस्ट से भी कंफर्म कर सकते हो। और ऐसा सिर्फ मेरे साथ नहीं हो रहा, फ्लिपकार्ट पे भी कुछ कस्टमर्स ने ये फ़ोन खरीदा था और वो ये इशू फेस कर रहे हैं, जिसके दो मेन रीजंस हो सकते हैं। एक तो इसकी 4600 mAh की बैटरी जो कंपटीशन के कंपैरिजन में यार थोड़ी सी कम है, बाकी डिवाइसेस में 5000 mAh की देखने को मिलती है। बाकी दूसरी चीज़ ये कि हीटिंग पे थोड़ा फोकस करना पड़ेगा क्योंकि हीटिंग भी इसमें कंपटीशन से ज़्यादा देखने को मिली मेरे को अपने Performance टेस्ट में। अब अगर वो इसमें ठीक नहीं हो सकती तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि रेनो का जो नेक्स्ट फोन आएगा उसमें डेफिनेटली इन दो चीज़ों पे तो फोकस होना ही चाहिए। फिलहाल एक सॉफ्टवेयर अपडेट इसमें ऑलरेडी आ रखी है, लेकिन यहाँ पे बैटरी का कोई मेंशन नहीं है कि बैटरी एफिशिएंसी पे फोकस किया गया है कि नहीं। और ऑडियंस को मैं ये बोलना चाहूंगा कि अगर आप Oppo Reno 11 Pro खरीदने का सोच रहे थे तो फिलहाल थोड़ा सा आप वेट कर सकते हो, इसके अपडेट्स आने दो, बैटरी और जो हल्की फुल्की हीटिंग आ रही है उसमें अगर इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है तो डेफिनेटली आप ये परचेज कर सकते हो। और अगर आपके पास ऑलरेडी Reno 10 Pro है तो आई डोंट थिंक आपको अभी के लिए 11 Pro पे अपग्रेड करने की जरूरत है। एंड अगर आपके पास थोड़ा सा ज्यादा का बजट है तो definitely Reno 10 Pro Plus अभी भी किलर डिवाइस है। सेल या डिस्काउंट का वेट कर लो उस पर, उसके जो कैमराज हैं वो डेफिनेटली इससे काफी ज्यादा बेटर है। येस उसका प्राइस भी थोड़ा सा ज्यादा है, but once you pick up that phone फिर आपको कॉन्फिडेंस आ जाता है कि यार ये फोन बहुत तगड़ी फोटोज खींच सकता है। ये फोन बोले तो Oppo Reno 10 Pro Plus। बाकी आप लोगों को कैसा लगा Oppo Reno 11 Pro, कौन सी टेस्टिंग इसकी और देखना चाहते हो आप मुझे नीचे कमेंट्स में बताना, और मैं आप लोगों को मिलता हूँ नीचे कमेंट सेक्शन में ही।